मराइच में भाजपा बूत कमेटी के उपाध्यक्ष की गोली मार कर निर्मम हत्या कर दी गई है गटना रूप डिहा थाना शेत के ग्राम पंचायत गंगापूर के पीथम पुर्वा निवासी वीरेंद्र कुमार मिश्रा और पुर्फ डबलू मिश्रा पुत्र राम खेलाव मिश्रा उम्र 38 वर्ष जो की भाजपा के बूत अध्यक्ष थे उनके घर में घुसकर उनको गोली मार कर उनकी निर्मम हत्या की गई है हत्या की घटना को अंजाम देने वाला कोई और नहीं उनका चचेरा भाई है जिसका की नाम सर्वेश कुमार है आपको बता दे के भाज गलवार देर रात चचेरे भाई ने उनके घर में घुसकर सोते समय तावड तोड फाइरिंग करके गोली मार कर उनकी हत्या कर दी बताई जारी है कि चिकतसाले लेते समय उनकी मौत हो चुकी थी घटना के समय भाजपा के बूत उपाध्यक्ष अपने घर के बरामदे में थ अपने चार वर्षी पुत्र के साथ सो रहे थे हत्यारा हत्याकान को अंजाम दे कर मौके से फरार हो गया जिसके स्थानी पुलिस ने कड़ी मशक्कत के साथ अभी उक्त को गरफ़तार करने में कामिया भी हासिल कर ली है वहीं घटना की जानकारी मिलते ही ततकाल एस पी सभार राज एवम एस एस पी रविंदर सिंग ने घटना स्थिल का निरक्षन किया और भाजपा के गंगापूर बूत उपाद्यक्ष की हत्या पे उनके चचेरे भाई ने किये इस बात का खुलासा भी किया पुलिस ने जानकारी है कि बारा बजे के आसपास मेरे बड़े बापका ननका सर्वेश मिस्रा ओम्र लगभग 27 वर्ष आकर के और सोते समय उन्दोने गोली मारा हम लोग अपने घर पे थे नहीं भाईया के नहीं तो गोली मारने के बाद जब वो भागा तो मेरी भावी ने उसको देरकर कपड़े से पहचान कर लिया क्योंकि साम को आठ बजे वो वही कपड़ा पहन कर आया भी था घर में रहता हूँ अपनी ससुराल में है किसी मिस्रा सर्वेश मिस्रा ने अपने हाथों से स्वेम मारा आपके क्या नाम है गोली मार के भागा तो हम देखा छोड़ डील के रहा हूँ जल पहने रहा हूँ कर नाम सर्वेश है वहीं मारी सी कम गटने गटने बारा बजे रात का काला पैंट सुखेज वर सब्सक्राइब बहराई से ये थी प्रकाश श्री वास्तव की रिपोर्ट